नमस्कार, मैं doctor Sunil Kumar Tripathi, assistant professor, ज्योतिष विभाग, मानविकी विद्या शाखा, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय। आज हम अहर्गण का स्वरूप भाग दो के विषय में चर्चा करने हेतु यहाँ उपस्थित हुए हैं। इसके पहले के वीडियो में हमने जाना कि ज्योतिष शास्त्र का आद्य प्रयोजन ग्रह स्पष्टीकरण करना है और ग्रह स्पष्टीकरण का आद्य सोपान अहर्गण साधन ही है। हम अहानाम दिनानाम गण अहर्गण इति के रूप में अहर्गण की परिभाषा से भी सुपरिचित हो चुके हैं। साथ ही हमने यह भी जाना कि ज्योतिष शास्त्रोक्त अहर्गण साधन चार प्रकार के हो सकते हैं, सौर अहर्गण, चांद्र अहर्गण, नक्षत्र अहर्गण और सावन अहर्गण। जैसा कि हमने पढ़ा कि मानस चतुर्भिर व्यवहार वृत्ति, और हमने यह भी जाना कि चारों मानों में से सावन मान के प्रत्यक्ष बोधगम्य एवं व्यवहार सिद्ध होने से सावन दिनों के समूहों को ही आचार्यों ने अहर्गण के रूप में सर्वथा स्वीकृत किया है। एक सूर्योदय से दूसरे सूर्योदय के मध्यवर्ती काल विशेष को सावन दिन कहते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि उदयाद उदयम भानो भूमि सावन वासरः, इसे हम सभी ने सरल रूप में सूर्य सिद्धांत के अनुसार अहर्गण का साधन तथा उसकी उपपत्ति के बारे में पूर्व के वीडियो अहर्गण भाग एक में समझा था। अब हम आचार्य गणेश दैवज्ञ द्वारा विरचित ग्रह लाघव में वर्णित अहर्गण साधन के बारे में चर्चा करेंगे। ग्रह लाघव में आचार्य गणेश दैवज्ञ जी ने कहा है कि द्वयब्धीन्द्रो नितसक ईस हृतफलम स्यात् चक्राख्यम रविहत शेषकम तु युक्तम चैत्राद्यै पृथुगमुतः सदृघ्न चक्रात् दिग्युक्ता मरफलाधिमास युक्तम ख त्रिघ्नं गततिथियुङ् निरग्रचक्राङ्गाषाढ्यं पृथगमुतोब्धिषट्कलब्धै ऊनाहैर्व्यूतमहर्गणो भवेद्वै वारः स्याच्छरहत चक्र युग गणोब्जा। अब हम ग्रह लाघवोक्त अहर्गण की उपपत्ति के बारे में देखते हैं। आचार्य गणेश दैवज्ञ के समय शालिवाहनीय राज्य का आरंभ का शेष प्रचलित था, समय प्रचलित था। शक 1442 में ग्रह लाघव ग्रंथ की रचना हुई थी। 1442 शकारंभ के चैत्र शुक्ल प्रतिपदा के दिन तक कि ग्रहगोलीय ग्रहों के जो राश्यादिक मान थे, सृष्ट्यादि अहर्गण से उन्हें ज्ञात कर आचार्य ने उन ग्रहों के राश्यादिक अंकों का नाम क्षेपक अर्थात 1442 शकादि के आगे साधित ग्रहों में जोड़ने के लिए कहा है।
अतः वर्तमान शक में 1442 शक को घटाकर शेष में 11 का भाग देने से लब्ध तुल्य अंक का नाम चक्र कहा गया है। तात्पर्य यह है कि वर्ष संख्याओं में 11-11 वर्ष के एक खंड का नाम चक्र होता है। जो शेष बच जाए उसे हम 12 से गुणाकर उसमें चैत्र शुक्लादि से वर्तमान मास के, जिस मास में अहर्गण साधन कर रहे हैं, उस वर्तमान मास के पूर्व तक की गतमास संख्याओं को जोड़कर योगफल को एकत्र कर लें। उसको एकत्र रख लें, इसकी गत सौर मास संज्ञा होगी। दूसरे स्थान पर जो गत सौर मास हमने रखा है, योगफल तथा पूर्व आगत चक्र संख्या को द्विगुणित कर उसमें 10 जोड़े तथा 33 से भाग दे। भागफल की अधिमास संज्ञा हो जाएगी। एकत्र रखे रखे हुए गत सौर मास में अधिमास जोड़ने से गत चांद्रमास होता है। चांद्रमास को 30 से गुणा कर गुणनफल में शुक्ल प्रतिपदा से आरंभ कर वर्तमान तिथि से पूर्व तक की गत तिथियों को जोड़ने से वर्तमान दिवसादि तक चांद्र दिन होते हैं। इन्हें भी एकत्र संरक्षित कर रखते। इस प्रक्रिया से अगले चक्र में छह का भाग देने से जो हमें लब्धि प्राप्त होगी, उसे पूर्व संरक्षित चांद्र दिनों में जोड़कर क्षय तिथि साधन हेतु चौसठ का भाग दें। भागफल तुल्य इष्ट क्षय तिथियां जो हमने भाग दिया है वो प्राप्त होंगी। इन छह तिथियों को पूर्वागत चांद्र दिनों में घटाने से इष्ट सावन दिन रूपी अहर्गण प्राप्त होता है। अहर्गण की शुद्धता अर्थात जिस दिन का अहर्गण साधन किया गया है वह प्राप्त होता है। अहर्गण साधन के उपरांत वही दिन प्राप्त हो रहा है कि नहीं, इसके ज्ञान के लिए, इसके ज्ञानार्थ अहर्गण साधन की प्रक्रिया में प्राप्त चक्र की संख्या को पांच से गुणा कर गुणनफल में अहर्गण का योग करके सात का भाग देने से शेष तुल्य चंद्रादिवार प्राप्त होते हैं। अर्थात जिस दिन का अहर्गण आपको अशुद्ध लग रहा हो या शुद्ध जानना हो, उस अहर्गण में एक जोड़ने या घटाने से यदि सही वार की प्राप्ति हो जाती है तो भी अहर्गण को हम शुद्ध समझते हैं। ज्योतिष शास्त्र में ग्रह स्पष्टीकरण हेतु प्रमुख विषयों तथा अहर्गणादि के साधन की अनेक विधियां वर्णित हैं, जिनमें से कई विधियां अत्यंत क्लिष्ट एवं श्रमसाध्य हैं। पिछले वीडियो के माध्यम से उदाहरण में अहर्गण साधन की एक विधि में सृष्टियादि से काल गणना करके अहर्गण साधन किया गया, जो कि अत्यंत श्रमसाध्य है, परंतु ज्योतिष शास्त्र में ग्रह स्पष्टीकरण की जटिलता को कम करने के लिए करण ग्रंथों की रचना की गई, जिसमें सर्वप्रसिद्ध एवं वर्तमान कालोपयोगी करण ग्रंथ ग्रह लाघव है। प्रस्तुत वीडियो के माध्यम से अहर्गण साधन का विवेचन ग्रह लाघवीय पद्धति के अनुसार अत्यंत अल्प समय में व अल्प श्रम में संभव है। अत्यंत अल्प समय में व अल्प श्रम में संभव है। धन्यवाद।